हुआ। होách तूडेंट्स आई अनेशय वेल्कूम्यों थाड़ीख जाना अब करेंगी बेटा हम निमेरिकल्स डिस्कस करेंगे स्प्रिंग्स पे हमने उसकी उसीलेशन्स देख लिती अगर हम निमेरिकल्स देखते हैं कि क्या सों spring ठीक है spring पे numericals अब देखो बेटा इसके कैसे आपको पता है तीन formula's है में लिए जब हम parlor में होते हैं तो हमारा k होता है k1 प्लस k2 जब हमारे spring parlor में connect के जाते हैं बर जब वो series में connect के जाते हैं तो series में हमारा k आता है 1 upon k1 plus 1 upon k2 that is जब उसका result आता है उसका जब result आ जाता है then resultant k will be k1 plus k2 upon k1 k2 ठीक है तो बस यह चीज़े याद रखने है कि parallel में मेरा k सीधा connect हो जाता है k1 plus k2 और series में उसके value आते है k1 plus k2 upon k1 k2 और में लिए time period की value हमें मैं पता ये 2 pi is equals to under root m by k तो दोनों ही टाइम में हम इस पर यहां पर क्या रख देंगे बस k की simply values रख देंगे तो यह इतना हुआ बस यह दिमाग में रखना है वो निमेरिकल करते जाना है अब निमेरिकल कीजिए बेटा निमेरिकल से आप करेंगे question यह आपका NCRT का निमेरिकल है तो मैं इसकी definition लिखवाने की ज़रूरत नहीं है जो अलग से लिखवाओंगी वो मैं करा दूंगी NCRT का है जिसे टू identical springs on of spring constant k दो identical spring है दोनों के spring constant k है Attest to a block of mass M and a fixed spot as shown in figure एक fixed spot है जैसे देखो एक यहाँ पर है ऐसे यह fixed spot है इस तरफ ठीक है यह अब मा से मेरा कोई M यहाँ पर बीच में रखा गया है ठीक है इससे क्या है मेरे दोनों ही तरफ spring connect है ऐसे दोनों के spring constant है k ऐसे मेरा figure दिया गया है मुझे ठीक है अब क्या है बिटा इसमें है show that when the mass is displaced from its sequel theorem position on either side it executes a simple harmonic motion find the period of oscillation यह बहुत important question है वही यह expression के तरह पूछा गया है इसमें क्या है कि यह अगर इसकी एक position से खिसकाया गया है किसी भी side यह तो मेरे same थे अगर मानो मैंने towards right इसे खिसकाया है तो यह कुछ ऐसा हो जाएगा यह वाला spring जादा मेरा compress हो जाएगा ऐसे मास यहां पर आ गया बैम और यह वाला spring stretch हो जाएगा लाइक ऐसे तो में ली mean position से देखो कितना दूर गया बिटा यहां से देखो mean position यहां पर थी तो यहां पर जो मेरा force लगेगा इसका force देखो यह इसको दबा रहा है इसकी इस तरफ लेके जा रहा है mainly इसी तरफ और यह मेरी इस force के इस spring के लिए मेरी moment तो force मेरा इस तरफ लगेगा F2 इसे इस तरफ खीचा जा रहे है तो मेरा F1 भी इसी तरफ लगेगा opposite side में बस यह चीज़ आपको समझ आने चाहिए कि mainly किस तरफ मेरे force की F1 की direction होगी और किस तरफ मेरे force F2 की direction होगी तो F1 की direction भी इसी तरफ क्योंकि compress किया जा रहे तो opposite direction में force लगेगा इसमें मेरा इस तरफ खिसकाया जा रहे तो इसका भी opposite direction में that is don't know forces की direction यह हुई ठीक है इतना समझ में आया अब मानलो जो मेरा यह थोड़ा से left hand side left hand side लगेगा F2 भी क्या हो जाएगा minus KX तो वो भी left hand side यह दोनों cases आप समझ गए ना मिटा हम में दे total force क्या हो जाएगा मेरा F1 plus F2 क्योंकि दोनों ही एक तरफ लग रहे हैं तो force दोनों है that is minus KX minus KX क्योंकि displacement तो उतनी हुई ना जितना वो अंदर displays हुआ होगा यह वाले चीज़े जितना यह force इस तरफ खिसका उतना ही यह इस तरफ आया में ली यह एक्स तो आप समझ गे ना दोनों में क्यों लिया क्योंकि वो भी तो उस equation से जो हमारी equilibrium position से X तरफ गया मेरा S2 और X तरफ आया मेरा कौन सा F1 वाला ठीक है तो दोनों ऐसे किया तो minus K common X plus X that is minus 2KX तो में लिए यहां से आप देख सकते हो कि यहां से जो मेरी K की value हो सिमिलरली बस minus 2K है ओके अब मुझे पता है पीटा है SHM में क्या होता है F is directly proportional to minus of X तो आ गया ना यह minus of X आ गया it means यह क्या होगा therefore mass is left free mass free रहेगा और जो यह F is directly proportional to minus X आ गया that is M is directly proportional to M is minus X that is A is directly proportional to minus X similarly तो यहां से simply यह आ जाते है तो it executes यह तो हमारा प्रूव हो आना कि it executes SHM यह हमारा क्या एक्जिक्यूट करेगा simple harmonic motion अब हमें इसका time period भी निकालना है कि time period क्या होगा इस case में तो time period हमें पते 2 pi क्या होता है इनर्शियल फेक्टर अपॉन क्या होगा spring factor तो यहां पर होगा 2k इनर्शियल फेक्टर क्या होगा mass of the block mainly inertial factor है क्योंकि उसी की momentum देख रहे न तो inertial factor इहां पर होगा mass of the block that is m तो mainly t will become of 2 pi under root m by 2k क्योंकि यहां पर इसकी value क्या है 2 तो simply बहुत जाथ सिंपल था simple expression के तरह अगर expression समझा गए तो यह भी बहुत उच्छे से समझ में आ जाएंगे अब जैसे next numerical है यह थोड़ा extra का numerical है तो मैं इसे लिखवा देती हूँ question the vertical motion of a hughes piston in a machine is approximately approximately simple harmonic with the frequency with the frequency of 0.50 second inverse a block of 10 kg is placed on the piston what is the maximum amplitude of the pistons as a chain for the block and piston to remain together okay तो मैं इनली question आपका क्या जिया के बिटा the vertical motion of a huge piston in a machine एक आपकी क्या है एक बड़ी सी मशीन है उसका एक पिस्टन है उसकी वर्टिकल मोशन ओरी ऐसे है अप्रोक्सिमेटल सिंपल हार्मोनिक उसकी जो मोशन ओरी है वो सिंपल हार्मोनिक की तरह हो रही है जिसके frequency दे गई है 0.50 second inverse और मास दिया गया है 10 kg तो आप लिखेंगे मास वी कितना गया दिया गया है पिटा solution आप करेंगे वी गिवन है 0.50 second inverse और मास कितना गिवन है 10 kg अब उपर देखो is placed on the piston what is the maximum amplitude of the piston is simple harmonic motion for the black piston is to remain together में लिए हमें maximum पूछा गया है amplitude कि कितना हमारा होना चाहिए कि हमारा जो piston है वो साथ में ही रहे उसके मतलब वो motion execute करता रहे अब मुझे पता है mu क्या होता है बेटा यहां से होता है मैं k की value निकालो 2 pi under root k by m होता है तो यहां से k is equals to 4 pi square v square m तो k की value क्या गई यह अब मुझे पता है 4 maximum अगर displacement होने चाहिए तो उसके लिए वो equal to amplitude होने चाहिए है है ना तो mainly for maximum displacement maximum displacement f is equals to minus k a ठीक है sorry y max is equals to a होने चाहिए ठीक है अब maximum restoring force जो है maximum restoring force वो क्या होगा बेटा f is equals to minus k a is equals to minus mg उसका जो नीचे force लग रहा होगा तो यहां से जो a की value आएगी a will be equals to mg by k ठीक है k की value क्या है mg upon 4 pi square v square m m से m कटा जो मेरी a की value आगे वो क्या है जी अपॉन 4 pi square v square जी की value 9.8 meter per second 4 into 3.1 का square multiply by जो point v की value कितनी थी 0.05 का square अगर आप इसे calculate करोगे then acceleration will come out amplitude will come out 0.99 mm मेली मुझे extreme वाली जो मेली extreme maximum displacement आनी थी वो पूछी गए थी तो यह क्या है 0.99 meter ठीक है इट मिन्स नेरली इकवल स्टो 100 meter के है तो यहां पर मितलब उस piston के जितना वो simple pendulum की तरह मूव करके जितना वो मूव कर रहे कितना displace हो रहा है वो में पूजिशन से नेरली 100 meter के ओके अब देखो बेटा इसी में NCRT का numerical है question no.3 NCRT का numerical है आपका अब block mass a block whose mass is 1 kg is fastioned to a spring. The spring has a spring constant 50 Nm. The block is pulled to a distance x 10 cm from its equilibrium position equilibrium position at x is equal to 0 on a frictionless surface at t is equal to 0. calculate the kinetic potential and the total energies of the block when it is 5 cm away from the mean position ठीक है में ली क्या होते देखो x is equal to मेरी जो होती है वो क्या होती x naught sin omega t sin omega की value क्या होती है under root k by m spring constant की value इसमें दिखे ही बेटा 50 तो मेगा की value क्या होजे कि 50 अपोन और 1 kg mass तो 1 that is omega की value क्या आगई under root 50 Newton per meter ठीक है में ली रेडियन पर सेकिंद या Newton per meter यह क्या होता है वी होता है dx by dt that is x naught omega cos omega t ठीक है x की value मुझे 5 दी गई है it means 0.05 meter और वो किस position से जा रहा है मेरी जो main position है that is 10 cm तो 0.10 meter ठीक है it means जो यह जा रहा है velocity की value given है ना x की value given है कहां से walk is put distance x 10 cm और equilibrium position x is equals to 0 से तो में लिए वो पूछा गया है कि कितना होगा ठीक है तो यहां से आप देखो यह हुआ तो 0.05 is equals to Newton per meter है ना तो 0.05 is equals to 0.10 sin omega t ठीक है यह आई मेरी value अब देखो इसमें क्या है इसमें है sin omega t will become amount 0.05 upon 0.010 that is 1 upon 2 तो जो मेरा theta वो सबस्टेंट कर रहा होगा बेटा theta कितना सबस्टेंट करेगा पाई बाई बाई 6 ठीक है तो मेगा टी की value क्या आगई पाई बाई 6 ठीक है ओमेगा टी की वेल्यू पाई बाई 50 multiplied by cos by by 6 तो जो आप करोगे 0.1 multiplied by root 50 multiplied by root 3 by 2 that is 0.6123 meter per second ठीक है मेली velocity की value आगई अब मुझी क्या निकालना है बीटा calculate the kinetic potential energy kinetic निकालनी है तो half of mv square that is half of 1 into 0.6123 का square that is यह आएगी नियरली 1.875 Zool ठीक है तो energy की value क्या आगई 0.1875 Zool ठीक है अब मेली potential energy निकालनी है वो क्या होते है इप is equal to half of kx square that is half of 50 multiplied by 0.05 का square that is 0.0625 Zool मुझे क्या निकालनी है तो टोटल energy यह क्या कहीं काईनेटिक energy और यह potential energy simply इसमें थोड़ी सी tricks है तो यह हमारा आ भी सकता और रहीं भी आ सकता बट NCRT के तो आप कर लीजिए अब total energy क्या होगी वो हो जाएगी EK plus EP that is 0.875 plus 0.0625 nearly equals to 0.25 Zool तो आपको सिर्फ यह values निकालनी थी तो ऐसा numerical रेरली ही देंगे क्योंकि यह थोड़ा बड़ा हो जाता है 3 marks में या तो numerical पूछना हो तो ऐसा देंगे वरना जो connect होके आएगा आपका थेहरी से तो most probably chances थेहरी से connect होके आए तो जो आप में numerical कराने जारे हो वह ज्यादा important है तो क्योंकि वह थोड़ा easy है और NCRT में मतलब CBSE हमाने थोड़ी जादा मुश्किल भी नहीं पूछती तो यह है आपका numerical यह आपका NCRT का numerical है बीटा अब 5 kg collar is attached to a spring of spring constant 500 newton per meter एक mass दिया गया है 5 kg collar तो 5 kg दिया गया है mass और उसका जो spring constant है वो कितना 500 newton per meter ठीक है अब क्या है it slides without friction over a horizontal rod ठीक है यह slide करता है इस पर कोई friction नहीं लगता है अज्यूम किया गया है इट मेंस हमारे जो ठीक है वो टोटली अच्छे से slide कर रहा है ठीक है the collar is displaced from its equilibrium position by 10 cm वो कितना चला गया है उसका maximum कितना है 10 cm 10 cm that is 0.01 cm वो में पोजिशन से जीतना maximum गया है वो मेरा maximum displacement है अब क्या बटा इस रिलीज क्यालकुलेट दी पीरियड ऑफ दी उस्सिलेशन आपको पीरियड ऑफ दी उस्सिलेशन फाइंड करना है इस ताइम पीरियड सेकेंड में आपको करने करना है यह maximum speed and the maximum acceleration of the color तो तीन चीजे निकालेएं फर्स्ट निकालिए टाइम पीरियोड टाइम पिरिड क्या हो जाते है बिटा टी इस इकलस तो तू पाई रूट एम बाई के हर एक चीज की वेल्यू गिवन है तू मुल्टिप्लाइ बाई 3.14 या फिर आप ऐसी रखे 3.14 अंडर रूट एम कितना है एम की वेल्यू बिटा 5 के जी तो 5 अपोन 500 1 upon 100 that is 1 upon 10 2 multiply by 3.14 upon 1 upon 10 then क्या हो जाएगा इसका आप करेंगा 0.628 सेंटी तो में लिए उसका जो टाइम पिरेड आएगा 0.628 सेंट ठीक है ये समझ गए आप अब सेकेंड पार्ट में निकालना है सेकिंड पार्ट में निकालना है वेटा तो period of the oscillations आपको कहा निकालना है period of the oscillations तो period of the oscillations तो हो गया है mainly b में निकालना है maximum speed maximum speed क्या होगी omega पहरे तो में निकालना हो क्या होगी 2 pi by t 2 pi multiply by t क्या है 0.628 that is 314 तो pi upon 3.14 upon 314 ये क्या आगया point में तो it will be equals to 10 meter 10 second inverse तो omega के value क्या आगया 10 second inverse अब मुझे क्या निकालना है मुझे निकालना है maximum velocity क्या निकालना है maximum velocity maximum velocity निकालनी है तो v क्या होता है omega a maximum velocity a omega होते ने तो मेरे displacement 0 हो जाती है तो a omega omega की value 10 और a की value दी गई है कितना हमारा वो displaced होता है 10 cm तो 10 multiply by 10 that is 10 cm होता है वो omega की value 10 second inverse और उसकी value 10 cm that is 0.10 अब यहां से क्या आजएगा 1 meter per second तो में निकालना है तो velocity की value है वो क्या आगी 1 meter per second ठीके अब यह बेटा मुझे निकालना है c part में इसमें निकालना है maximum acceleration of the color maximum acceleration of the color यह क्या है बेटा maximum acceleration क्या होगा omega square y omega square a अगर acceleration निकालना है तो omega square a तो omega की value क्या है 10 का square और a की value क्या है 1 ठीक है तो में ली और एकी value क्या है 0.1 तो यह क्या जाएगा 100 multiplied by 0.1 that is 10 meter per second square ठीक है तो यह वाली numerical आपने लेखा बहुत ही simple numerical था simply values पूछी गई थी आपको values put करनी है और निकालते जाना है ठीक है तो यह आपके NCRD के numericals यहां खतम होते हैं और उसे के साथ आपका यह oscillation chapter की theory प्लस numerical सारे cover हो जाते हैं इसे ही revise करते रहिए अलग से reference book लेने की भी जरूरत नहीं है जितने notes है वो sufficient है और इसे जादा से जादा revise कीजिए इस chapter में से बहुत अच्छी knowledge आती है और जो हमारे 12th में बहुत use होता है 11th में तो है यह 12th में बहुत पूछा जाएगा तो उसे हैसाब से prepare कीजिए next videos में हम अपने नए chapter को शुरू करेंगे इसमें इतना है thank you so much जाहिए